आज की इस वीडियम दोस्तों आपको एक में छोटी सी जानकारी देने वाला हूं सिलिंग फेन को आप जब खोलते हो तो उसका जो इस्टेटर निकलता है कई बार आपने देखा होगा कि अंदर की वाली जो कोईल होता है वो काफी जाता गरम हो जाती है और कई बार जल भी जाती है तो अभी इस फेन में भी वही हालत है तेकि इस्टार्टिंग की जो कोईल है वो सभी तरह सभी है वो जल चुकी है और रनिंग वाली है वो नहीं जला है अब इसका जो कारण है वो क्या है इसका कारण दोस्तो एक ही कारण होता है इसका जो कारण है वो ये 3,5,15 का केपिशिटर है अगर हम इसमें 3,5,15 का केपिशिटर लगाते हैं तो स्टार्टिंग में वोल्टेज ज्यादा हो जाते हैं स्टार्टिंग में ट्रन होते हैं कम और जिसके कारण स्टार्टिंग वाइंडिंग जल जाती है स्टार्टिंग जलने के वाद फैन है वह शिलो चलने लगता है तो कभी भी हमको ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करनी चाहिए हमको 3,15 केपिशिटर हमको नहीं लगाना चाहिए कंपनी से आप देखोगे तो 2,25 का केपिश पसंद आई होगी अगर पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्लेज कर लीजेगा क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशान नोलेज वाली वीडियो मिलती रहती है तो दोस्तों मि मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार